नमस्कार, मैं हरबंस नागोके। एक अगर कोई भूल हो जाती है तो पश्चाताप बहुत ज़्यादा करना पड़ता है और उस भूल को सुधारा तो सही केंद्र सरकार ने। तीन कृषि कानूनों को लेकर जो बिल पास हुआ था चुपके चुपके राज्यसभा के अंदर उसका, लोकसभा के अंदर उसका विरोध तो हुआ था, मगर बाद में खुद बैक फुट पर केंद्र सरकार आ गई और लगभग किसान आंदोलन जो है वो समाप्ति की ओर है। मगर कुछ ऐसे सवाल वो छोड़ गया है अब जिसका राजनीतिक लाभ अलग अलग राज्य राजनीतिक दल उठाएंगे और इसका श्री गणेश सबसे पहले जम्मू कश्मीर में हुआ है। और जम्मू कश्मीर में सबसे पुरानी पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस के सर्वो सर्वा इस समय डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने किया है। उन्हें एक अच्छा मौका लग गया। मौका क्यों लगा, इसी अग्निबाण में मैं इसका पूरा व्याख्यान आपके लिए लाऊंगा। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने यह कहा है कि अब 370 का आंदोलन ठीक वैसा ही होगा जैसे किसान आंदोलन ने किया था। एक साल से ज़्यादा 700 किसान जो हैं वो मारे गए थे और हम भी कुर्बानी देने को तैयार हैं। हम धारा 370 को वापस लाएंगे और इसके लिए एजिटेशन करेंगे। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने यह साफ कर दिया है कि अगर 700 हमारे लोग मर भी जाते हैं आंदोलन में, परवाह नहीं, 370 वापस लेंगे। जबकि केंद्र सरकार ने डंके की चोट पर कह दिया देश में एक विधान एक संविधान लगातार ही चलेगा। अब ये बात हम आपको इस कार्यक्रम में बनाते हैं, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने ऐसा क्यों किया? उसकी सबसे बड़ा जो कारण बना है वो बना गुलाम नबी आज़ाद। गुलाम नबी आज़ाद ने वो कहावत है ना, ना नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। गुलाम नबी आज़ाद ने डंके की चोट पर कहा कि 300 सीटें कांग्रेस नहीं ले सकती, अगर 300 सीटें लेती है तभी वो जम्मू कश्मीर से कांग्रेस जो है धारा 370 हटा सकती थी। यानी कि गुलाम नबी आज़ाद ने जो कांग्रेस में ही हैं मगर कांग्रेस को नसीहत दे दी है कि आपके पास अब दिन लद गए कि 300 सीटें आप लेंगे, ये इशारा साफ करता है। और गुलाम नबी आज़ाद ने यह भी कहा कि धारा 370 का हटना अब नामुमकिन है। अब इससे बनी बात है कश्मीर के जितने भी नेता, चूंकि कांग्रेस एक राष्ट्रीय पार्टी है, बाकी जितनी पार्टियां हैं क्षेत्रीय हैं, वो सब सक पकाए हुए सबको हलक में बुखार ऊपर चढ़ गया है, चाहे वो पीसी है यानी कि पीपल कॉन्फ्रेंस है, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस है, चाहे पीडीपी है। और यहाँ तक अगर बात कहें जो एक बी टीम मानी जाती है भारतीय जनता पार्टी की, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी, मिर्चें तो उन्हें भी लगी है जिस तरीके से डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा है। उधर से जिस तरीके से गुलाम नबी आज़ाद ने डंके की चोट पर कई बातें कही हैं, वो कांग्रेस के लिए तो अब नींद हराम हो ही चुकी है। अब देखना यह है गुलाम नबी आज़ाद के जो तेवर हैं, क्या जब भी जम्मू कश्मीर में चुनाव आता है वो क्या करेंगे आगे, पर उससे पहले बात हम कर रहे थे कि जिस तरह डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि किसान आंदोलन जैसा आंदोलन करेंगे। अब इससे और भी उत्साहित जो है जम्मू कश्मीर के अलग अलग संगठन हुए हैं, जिसमें मैं बात अगर डेली वेजर की करता हूं, अब उन्होंने भी ठान लिया, उनके साथ सौतेली माँ का व्यवहार इस सरकारों ने किया है, वो भी तैयार हो चुके हैं, कुछ और संगठन तैयार हो चुके हैं। और एक और संगठन यहाँ युवा राजपूत सभा का है जो डंके की चोट पर आगे बढ़ गया है और उन्होंने कहा कि 23 सितंबर महाराजा हरि सिंह के जन्म दिवस पर अगर आप छुट्टी नहीं घोषित करते, हम भी किसान आंदोलन की तरह आंदोलन करेंगे। और उसकी शुरुआत तो कल साफ दिख गई थी जम्मू के महाराजा हरि सिंह की प्रतिमा के ऊपर, जब युवा राजपूत सभा ने अलग अलग समुदाय से जुड़े हुए प्रमुख लंबरदारों को, धार्मिक संगठनों को, सामाजिक संगठनों को बुलाया और उससे और आगे तक हो गया ये ग्रामीण क्षेत्र में लेकर इसी युवा राजपूत सभा के उप प्रधान दिलावर सिंह मनास, उन्होंने कल से अभियान शुरू कर दिया। वो ग्रामीण क्षेत्रों में गए हैं और उन्होंने पहला श्री गणेश जाके भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय सीमांत आरएसपुरा सेक्टर के सब सेक्टर अरनिया से किया, जहां उन्होंने एक सारे युवकों को इकट्ठा किया और अपना अभियान चलाया। यानी कि अब सरकार को अंततः यहाँ चुनाव करवाने पड़ेंगे और चुनाव से पहले ही उन्हें ये बात इस युवा राजपूत सभा की माननी पड़ेगी कि महाराजा हरि सिंह की जो छुट्टी है तेईस सितंबर की दी जाए। ये भी एक बहुत अच्छा आयाम बनेगा। अगर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सचमुच किसान आंदोलन की तरह आंदोलन करते हैं तो सरकार को बहुत कुछ सोचना पड़ेगा। मगर एक बात तय है, धारा 370 का हटना नामुमकिन। जिस तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन कृषि कानूनों में नया आयाम लाकर एक किसानों के लिए राहत दी थी, मगर दांव उनको ठीक उल्टा पड़ गया। जम्मू कश्मीर के ऊपर राज्यपाल ने एक जांबाजी की, श्री मनोज सिन्हा ने गराना वेटलैंड जो सैकड़ों कनाल थी और उसका अतिक्रमण हो गया था, कोई सरकार आज तक उसे हटा नहीं पाई, चूंकि वेटलैंड आरएसपुरा के सुचेतगढ़ विधानसभा क्षेत्र में है, जो अंतर्राष्ट्रीय है, जहां पर विदेशी परिंदे आते हैं और विश्व पर्यटक के लिए सबसे बेहतरीन जगह है। मगर ये सारी ज़मीन लगभग इंक्रोच हो चुकी थी और उसको हटाया गया, मगर अब उस पर भी राजनीति होने लगी है। सभी किसान नेता इकट्ठे हो गए हैं सिवाय भारतीय जनता पार्टी के। आपको ये भी बताते चले, सुचेतगढ़ विधानसभा क्षेत्र में दो बार भारतीय जनता पार्टी ही विजयी रही और मंत्री भी रहे श्री श्यामलाल चौधरी। इस पूरे पसमंजर में अलग अलग किसान नेता तो एकजुट हो गया, मगर उसमें भारतीय जनता पार्टी शामिल नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं ये भी किसान मुद्दा बनकर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की सपोर्ट करके बहुत ज़्यादा सियासी उलटफेर करेगा, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। आइए अब पुनः बात करते हैं जिस तरीके से केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह ने बात की और दो दिन पहले ही इसी चैनल में इसी सब्जेक्ट पर हमारे अग्निबाण में ही आपको सब कुछ अवगत करवा दिया था कि जो यहाँ होने वाला है राजनीति में, अब उससे और आगे बात बढ़ गई है। भाजपा अपने आप को सुदृढ़ कर रही है, मगर इस समय सबसे ज़्यादा खलबली है तो वो है गुलाम नबी आज़ाद, जो लगातार यहाँ पर एक से एक जनसभाएं कर रहे हैं और अपार सफलता की ओर चल रहे हैं और नया आयाम उन्होंने दे दिया है। अब ये बात अलग है कि उन्होंने ये ज़रूर कह दिया है कि मैं नई पार्टी नहीं बनाऊंगा, मगर ये भी कहा राजनीति में कुछ भी हो सकता है, तो ये इशारा बहुत है। अब अगर देखते हैं, अब कांग्रेस जो लगातार टूटती आ रही है, क्या चौंसठवें नेता तो अमरिंदर सिंह बन चुके हैं कांग्रेस में, बगावत तो नहीं कहूंगा, अलग कांग्रेस से होकर, यानी कि जब से कांग्रेस का गठन हुआ कैप्टन अमरिंदर सिंह चौंसठवें ऐसे नेता होंगे जिन्होंने कांग्रेस को छोड़कर अपनी पार्टी बनाई जिसका नाम रखा पंजाब लोक कांग्रेस। अब क्या पैंसठ में कांग्रेस को छोड़ने वाले नई राजनीतिक पार्टी बनाने वाले क्या गुलाम नबी आज़ाद होंगे? ये तो आने वाला समय बताएगा, मगर कहा जाता है कि कुछ बातें साफ-साफ नज़र आती हैं और उससे निश्चित तौर पर कांग्रेस और टूटेगी। अगर गुलाम नबी आज़ाद के लगातार चल रहे बयानों पर देखें, उन्होंने खुलेआम कहा है, एक समय था जब इंदिरा जी थे, राजीव जी थे, अगर पार्टी में कमजोरियां होती थी वो जमकर अगर हम निंदा करते थे, सुझाव देते थे, माने जाते थे, यानी कि उन्होंने सोनिया जी को अच्छी तरीके से लताड़ा है। और अब यही देखना है, अगर थोड़ी सी कांग्रेस पे ही मैं बात कर लूं कि चौंसठवें नेता तो अब कैप्टन अमरिंदर सिंह हो गए हैं। 2016 में कैप्टन अजीत जो आईएएस ऑफिसर थे, जोगी, अजीत जोगी, जिन्होंने पार्टी बनाई थी आईएएस अफसर होने के बाद, इसके बाद 1985 से अब तक चौंसठ बार ऐसा हुआ है। उन्नीस सौ उनहत्तर में दिग्गज जो नेताओं थे उन्होंने इंदिरा गांधी को पार्टी से निकाल दिया था, बाद में इंदिरा गांधी ने अपनी नई पार्टी बनाई थी। और ये भी इतिहास गवाह है कि सोनिया गांधी के राष्ट्रीय प्रधान होने के नाते अभी तक सबसे बड़ी फूट पड़ी है और 26 अलग अलग दल जो हैं कांग्रेस को छोड़कर बना गए हैं। यानी कि कह सकते हैं कि श्रीमती सोनिया गांधी पूरी तरीके से कांग्रेस को एकजुट करने में पूरी तरीके से असफल रही हैं, कहीं सफल नहीं हुई हैं। और हालत यह है, बड़े-बड़े धुरंधर नेता कांग्रेस में तो साइडलाइन कर दिए गए और अब सबसे बड़ी बात जो है वो गुलाम नबी आज़ाद पर हैं। अब देखते हैं कि पैंसठवें नेता अब अलग पार्टी बनाने वाले गुलाम नबी आज़ाद होंगे या कोई और होगा, मगर एक बात तय है, नए आयाम बहुत कुछ जम्मू कश्मीर में आएंगे। अब देखते हैं चुनाव यहाँ कब होता है, बहुत सी बातें और तब सामने आएंगी। इस कार्यक्रम में इतना ही, नमस्कार।
For more updates, do subscribe our YouTube channel and don't forget to hit the bell notification icon. And if you are watching this video on Facebook, do follow our Facebook page.